दोस्तों आप सभी को मेरा नवश्कार मैं आज आप सभी से बात करने वाला हूँ थ्री पावर्स के बारे में वो तीन सक्तियां जिसकी वदलत हम बहुत बड़ा नेटवर्क बना सकते हैं बहुत बड़ी रिकवनीशन आसल कर सकते हैं और अपने मन चाहे सपने पूरे कर सकते हैं तो कौन से हैं वो थ्री पावर्स नमबर एक पावर ऑफ यूनिटी एकता की शक्ति नमबर दो पावर ऑफ शम्मेशन समर्प्रण की सक्ति नमबर तीन पावर ऑफ इस्पोकन बड्स बोले हुए शब्दों की शक्ति ये तीन शक्तियां ऐसी शक्तियां हैं जिनका इस्तमाल करके हम जीवन में बहुत आगे जा सकते हैं और अपने फिल्ड में बहुत बड़ी सफलता अर्जित कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आज इन तीनों शक्तियों के बारे में बारे-बारी से एक-एक करके आपसे डिसकस करूँगा अपनी बात रखूँगा जो मैंने एक लंबे अरसे के बाद कई सालों के अनुभव के बाद सिस्टम से सीखने के बाद जानी है मैं आपके बीच में उनको जरूर रखना चाहूंगा तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं एकता क शक्ति है एकता की शक्ति वो शक्ति है जिसका हम यूज करके एक बड़ा नेटवर्प बना सकते हैं चलिए पहले हम एक कहानी के माद्यम से समझने की कोशिश करते हैं एक बुड़ा किशान था जो गाउं में रहता था उसके चार बच्चे थे चारों बेटे आपस में जगड़ा करते रहते थे चारों बेटे कोई एक दूसरे की बात मानता नहीं था कभी भी आपस में बनती नहीं थी पिता जी उन चारों बच्चों की बातों को देख देख कर अरकतों को देख देख कर बड़े दुखी होते थे बड़े परिशान होते थे सम्में बीता जा रहा था पिता जी बुजर्ग होते जा रहे थे उनको चिंता सताने लगी कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो आगे क्या होगा तो उन्हों ने उन चारव बच्चों को समझाने के लिए अपने पास बुलाया जब अपने पास बुलाया तो पहले उनको एक एक लकड़ी दी गई कि बेटे इसको तोड़ के दिखाओ तो बड़े ही आसानी से चारव बच्चों ने उन एक एक लकड़ी को तोड़ दिया थोड़ी देर के बाद उन चारव को एक लकड़ी का बंडल दिया गया जब बंडल दिया गया तो खूब ताकत लगाने के बावजूद भी वो चारों में से कोई भी एक भी लड़का उस बंडल को नहीं तोड़ पाया तो पिताजी ने बोला कि आपको कुछ समझ आया बच्चों ने बोला हमें कुछ समझ नहीं आया आप बताईए हमें क्या समझाना चाहते है कि मैं यही समझाना चाहता हूँ आपको कि जब आप अकेले हैं तो आप किसी कोई भी आपको तोड़ सकता है आपको नुक्षान पहुचा सकता है लेकिन जब आप मिल जुल करके एक साथ आप रहते हो तो आपका कोई कुछ भी नहीं विगाड़ पाएगा तो moral of the story ये कहती है कि एक जुट रहने में ही हमारी तागत है मिल के काम करने में ही हमारी तागत है ये हमने सुरुबा से बचपन से ये कानिया सुनी होई है unity में रहने से हमारी तागत कही गुना बढ़ जाती है और हमको कोई तोड़ नहीं सकता है हमको कोई ब्रेक नहीं कर सकता है तो पावर ओफ यूनिटी हमारे बिजनिस में इस पावर का बहुत अधिक मैतो है क्योंकि हम टीम वर के बिजनिस में है लोगों के बिजनिस में है पावर ओफ यूनिटी का हमारे बिजनिस बहुत बड़ा रोल है इसकी सुरुवात कहां से होगी यूनिटी की सुरुवात होती है हमारी फैमिली से हमारे परिवार से तो अपने पहले यूनिटी परिवार में फैमिली में होनी चाहिए और अगर परिवार में यूनिटी है तो इसको आपकी टीम वाच करेगी और ऐसा भी बोला जाता है कि लीडर एक काँच की घर में रहता है और वे जो भी करता है जैसा देखता है जैसा व्यवार करता है तो टीम उसको फॉच करती है यानि देखती है और उशी को वे कौपी करती है तो इसलिए शुर्वाद फैमिली से तता इसके बाद में आपकी बिजनिस में आपके अप्लाइन के साथ वी उनिटेट विद यूर अप्लाइन लीडर्स और आप उसके बाद आप अपने टीम के साथ यूनिटी बहुत अधिक मेहत्पूर है यानि कि इंपोड़ेट है इसको हम ऐसे समझ सकते हैं जो भी लोग अपने बिजनिस को बड़ा बनाना चाहते हैं तो वो सबसे पहले अपनी टीम को अपनी अप्लाइन की टीम देखें क्योंकि मेरी टीम मेरी अप्लाइन की टीम भी होती है और अगर या दिन में मेरा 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 या मेरी टीम मेरी टीम मेरी टीम करके रिजर्व करता रहूँगा उसी को मेरी टीम के लीडर भी दोराएंगे और वो भी वही करेंगे मेरी टीम मेरी टीम मेरी टीम और एक दिन क्या होगा कि टीम में विखंडन शुरू हो जाएगा तो आप जानते हैं कि एक नाज़ुक सूत है का पास का तो जब उससे एकटा कर दिया जाता है तो उसे बहुत अधिक मजबूत मोटा रसे का रूप धर्ण कर लेता है और उसकी ताकत कई गुना जाता हो जाती है एकटे रहने पर और अगर अलग कर दिया जाए तो कोई उसकी ताकत नहीं है और ताकत उसकी खत्म हो जाती है पावर अफ यूनिटी अगर आप मिलकर रहते हैं मिलकम काम करते हैं परिवार में टीम के साथ अपने अपलाइन के साथ सबसे पहले क्योंकि? जिनके साथ आपको बिनिस बड़ा करना है सुरुवात आपकी आपके अपलाइन के साथ होती है और अगर आपकी अपलाइन के साथ में अगर यूनिटी बना कर काम करते हैं जोडी बना कर आप काम करते हैं तो आपकी ताकत कही गुना बढ़ जाती है और इसी काम को आपके टीम के लीडर भी दोराते हैं दोस्तों आपने देखा होगा कि चीटिया बहुत छूटी छूटी होती है बहुत छूटी मामूली से देखा जाए तो वे अकेली है तो एक छूटे से तुकडे को भी छूटे से कण को ले जाने में भी वह असमर्थ होती है लेकिन जब वो चीटियां मिल जाती है एक साथ हो जाती है एक जूट हो जाती है तो उनकी ताकत कही गुना बढ़ जाती है और वो बड़े से बड़े किसी भी चीज के पीस को उठा करके ले जाती है क्योंकि एक तामे ही सकती है एक ता में ही ताकत है, मिल के काम करने में ताकत है एक वार की बात है, एक किशान गाओं में रहता था, अपने खेती वाड़ी करता था, अपने खेतों में काम करता था और जब वो ठक जाता था, तो एक पेड़ की नीचे आ करके पेड़ की छाओं में सो जाया करता था ये बरसों से वो करता चला आ रहा था लेकिन उसी गाउं में पेडों की चोरी होना शुरू हो गई चोर आए दिन पेड काट काट के ले जाते थे तो उसे बड़ी चिंता हुई कि दीरे दीरे करके पेड करते चले जा रहे हैं एक दिन ये भी पेड कट जाएगा तो उसने क्या किया थोड़ा सोचा सोचने के बाद एक खुबसूरत एक अच्छा सा पत्थर एक सिविलिंग की बाती उसके पत्थर मिला और वो पत्थर लाके उसने पिड़के नीचे रख दिया और उसपर थोड़ा सा अल्दिवदी लगा करके टिका गिका करके उसको रख दिया तो चोर जब आए देखने के लिए तो उन्होंने देखने के बाद जाना कि ये कोई साधान पत्थर नहीं है ये तो एक पूजा का इस्थल है जहां लोग पूजा करते हैं ये पवित्र इस्थान है और वो वहां से चले जाते हैं दीर देखर कुछ लोग आना शुरू होते हैं और उस पत्थर की पूजा होने लगती है लोग इकत्रत होने लग जाते हैं रोज पूजा होती है तो पत्थर ये सोचने लगता है कि मेरी बज़े से ये पेड़ सुरच्छत है और इसकी पूजा हो रही है और पोधा भी वह पत्थर उठकर के उस इस्थान से चला जाता है कि अब मैं देखता हूँ इसका क्या होगा जब वो जाता है तो जाकर के एक इस्थान पर ठेर जाता है वहां से एक मूर्तिकार निकलता है और उस खुबसूरत पत्थर को देख करके वो सोचता है कि ये बहुत कूसर पत्थर है इसकी बहुत सांदार मूर्ति मैं बनाऊँगा ये सारी बातें पत्थर सुन रहा होता है कि जब मैं जाता हूँ गर से और औजार लेके आता हूँ इसमें से काट छाट करके इसकी मूर्ति बनाऊँगा ये बात सुनता है पत्तर तो इसको समझ आती है और इधर पेड़ भी ऑकेला जब होता है तो चोर जब आते हैं तो देखते हैं क्यरे ये तो साधाराश पूदा है यहां तो कुछ भी नहीं है तो वो भी अपने अत्यार लेने के लिए अपने ओजार लेने के लिए अपने घर जाते हैं तो पौदे को भी लगा कि नहीं नहीं मेरी जो सुरच्छा हो रहे थी वो पथर की वज़े से हो रहे थी और पथर भी सोचता है कि मेरी जो सुरच्छा हो रहे थी मैं जो बचा हुआ था मैं भी पौदे के वज़े से बचा ह जाता है जैसे चोर आते हैं तो देखते हैं अरे यह तो है वहां से चले जाते हैं इस कानी का आशा यही है कि एकता में ही सकती है बिल्जुल के रहने में ही तागत है वो दोनों मिलकर के रहे तो दोनों की उसमें बलाई हुई और सेफ रहे दोनों के दोनों बच गए हमें बह कूड़ी औरत जाड़ू लगा रही थी और अपने घर को साफ कर रही थी उसने क्या किया उसने जाड़ू की रस्ती को खोल दिया जाड़ू बिखर गया उसने क्या किया उस जाड़ू की एक सीख से एक सीख से कूड़े को साफ करना चाहा काफी प्रयासों के बावजूद भी कुड़ा साफ नहीं हो रहा था थोड़ी देर के बाद वबुड़ी वरत उन सब को बांद देती है उसकी बेटे की बहु थी उसको सारी प्रिक्विया को देख रही होती है कि माताजी ने पहले जाड़ू को खोला और एक सीख से जाना चालू किया तो कुड़ा बिल्कुल साफ नहीं हो रहा था और जैसे ही उन्होंने पूरे जाड़ू की सारी सीखों को बांद दिया तो दुबारा से जाड़ना चालू किया तो सारा कच्रा साफ हो गया बहु ने अपनी साथ से पूछा कि माताजी बताईए इसका क्या मतलब है तो उन्होंने बताया कि इसका मतलब ये है कि इस जाड़ू की जो ताकत है इन सीखों की जो ताकत है एक सीख अकेले हो करके एक तुकड़ा भी कच्रा नहीं उठा पा रही थी लेकिन ये बंद गई एक साथ बंद गई तो सारा कच्राहम यहां से आसानी से साफ किया जा रहा है इसका मतलब साफ है बहु मिल जूल करके रहने में ही ताकत है संगटन में ही सक्ती है और बिगटन में ही कमजूरी है ये वो अपनी वहों को मेंसेज देना चाती थी तो वक्षू भी उन्होंने ये मेंसेज दिया दोस्तों बोला जाता है जहां विवाजन है जहां विखराव है चाहे वो अदेश हो चाहे वो गाओं हो चाहे वो घर हो चाहे वो परिवार हो चाहे वो आपकी team हो जहां विखराव है जहां विवाजन है इन सभी जग्यों पर महां कभी भी ईश्वर की कृपा नहीं होती अगर आप उस ईश्वर की कृपा पाना चाहते हैं उसकी रहमत पाना चाहते हैं तो हम सब को unity में रहना होगा क्योंकि एक तामे ही सकती है और ईश्वर वहीं वास करते हैं जहां पर लोग संगठित रहते हैं तो सजिस ईश्वर ने हम सब को बनाया है जब वो ईश्वर ही हम सब के साथ बेदबाब नहीं करता है तो हम क्यों करते हैं तो हम कौन होते हैं इस सब भेदवाब करने बाले, एक वार सोच के तो देखो, एक वार सोचो दोस्तो, चर्च पर भी बरसता है, मंदिर पर भी बरसता है, मस्जिद पर भी बरसता है, गुरुद्वारे में भी बरसता है, ए बादल बता, तेरा मजहव कौन सा है, मंदिर में भी चड़ता है, मस्जिद में भी चड़ता है, ए फूल बता, तेरा मजहब कौनसा है, सारे जहां को रोशन करता है, ए सूरज बता, तेरा मजहब कौनसा है, पुजारी की भी त्रसना मिटाए, इमाम की भी प्यास बुजाए, ए पानी बता, तेरा मजहब कौनसा है, तेरा मजहब कौनसा है, मुसलिम भी तुझ में लीन हो जाते, मुसलिम तुझ में कबर बनाते, और हिंदु तुझ में जलकर मिट्टी बन जाते, ए मिट्टी बता, तेरा मजहब कौनसा है, ए मिट्टी बता, तेरा मजहब कौनसा है, इस्वर भी तू, अल्ला भी तू ए परवर दिगार बताना तेरा मजहब कौन सा है तेरा मजहब कौन सा है दोस्तो सच कहूं न, सकसे सपूष सिस्टम में जो एकता है न हमारे गुर्ब में जो एक टाकत है न उसमें सोचना इबादत है और जुकना नवाज होता है दोस्तो मिल्यूल के एक साथ रहकर के, यूनाइटेड रहकर के हम सबी को आगे बढ़ना है और बहुत बड़ा काम करना है और अपना नाम बनाना है, अपनी पैचान बनानी है, अपना मुकाम बनाना है हम सब को एक साथ मिल करके काम करना है, दोस्तो मैंने भी शुरुबास से ग्रेवाल सर के साथ मिल करके काम किया, देविंजी के साथ मिल करके काम किया जूडियां बना बना के, यूनिटी में काम करके, आज हम लोग इतना बड़ा काम कर पाए इतना बड़ा network बना पाए इतनी बड़ी team बना पाए इतने बड़ा मुकाम बना पाए इतने बड़े achievement ले पाए तो दोस्तों मैं एक ही बात बोलना चाहूँगा कि अगर हम सब लोग मिल जुल करके रहते हैं तो हम लोग भी बहुत बड़ा काम बहुत बड़ा नाम बहुत बड़ी पैचान अपनी बना सकते हैं दोस्तों तो हम बात करते हैं second power के बारे में वो है power of submission समर्पन की सकती इस सकती को हम एक टाकी सकती कहते हैं चली हम इसको समझते हैं इस divine energy या यूनिवर्शल का ही एक हिस्सा है एक टाकी सकती शमिशन ही एक एनरजी एक यूनिवर्शल पावर का ही हिस्सा है और इस यूनिवर्शल divine energy को जो हम हिस्सा है पूरा ब्रहमांड पूरा यूनिवर्श एनरजी से ही बना है हैं और हम सभी उस एनरजी का ही एक हिस्सा हैं तो शंबिशन क्यों समर्पन क्यों किसके लिए और कहां तो समर्पन पहले उसी शक्ति के लिए जिस सक्ति से हम सब बने हैं जो सक्ति हमारे अंदर वाश करती है जो जो शक्ति इस ब्रह्मांड को बनाती है जिस सक्ति से पूरा ब्रह्मांड बना हुआ है जो सक्ति पूरे ब्रह्मांड को चलाती है तो सबसे पहले समर्पन उस सक्ति के लिए उस सक्ति को जिस्वी रूप में आप मानते हैं जा किसी धर्म के अनुशार किस रूप में मानते है तो इसे universal power, divine energy उसके प्रते आपको submission करना होगा सबसे पहले सबसे पहले सुरुवात कहां से उती है समर्पण की समर्पण उस इश्वर के लिए उस भाव के साथ करें कि आज जो हूँ मैं आपकी बज़े से हूँ जो कुछ भी मैं बनूँगा वो आपकी बज़े से बनूँगा और जो बनना चाहता हूँ वो अभी मैं आपकी बज़े से मुझे बनाने वाले आप हैं जोनोंने पूरे ब्रह्मान्ड को बनाया है वह आप हैं यह समर्पन का भाव हमारे जीवन में और तरक्की में कुशियां देता है यूनिवर्शल पावर के प्रत्य समर्पन के भाव में और समर्पन आपके अप्लाइन के प्रत्य फिर सिस्टम के प्रत्य उन चीजों के प्रत्य जो आपको मिली है ये हमारे लिए बहुती महत्मून है तो सम्मिशन अप्लाइन के प्रत्य क्यों? अप्लाइन के प्रत्य इसलिए क्योंकि अप्लाइन ही वह व्यक्ति है जिनके माध्यम से हमें ये बिजनिस मिला है जिनके साथ रहकर हमने इस बिजनिस को शीखा है उनके साथ रहकर के काम करने का शवभागी मिला है लेकिन अप्लाइन की प्रतिसमरपड में अधिकान सु लोगों को देखते हैं कि जो लोग ये नहीं कर पाते हैं वो कभी भी एक अच्छी जोड़ी नहीं बना पाते हैं और बहुत बड़ा काम खड़ा नहीं कर पाते हैं क्योंकि जब आप समरपड करते हैं तब ही वव्यक्ति आपके साथ पूरी सिद्द से काम करता है और समरपड जब होता है वहाँ पर दोनों की एनरजियां मैच हो जाती है और जहां समरपड नहीं होता है वहाँ एक दूसरे की एनरजी मैच नहीं कर पाती है तो किसी को समरपड में इगो फेक्टर आता है इगो इस वज़े से हो सकता है एज का फेक्टर एज मैच नहीं कर रही होती है कहीं कहीं पर एजुकेशन मैच नहीं कर रही होती है कहीं सिच्छा का बाब होता है तो हम ऐसे समझ सकते हैं इस बात को हम ऐसे समझ सकते हैं, कि अलग-अलग तरह की सबजियां खाते हैं, अलग-अलग तरह की फल खाते हैं, कोई खटा, कोई मीठा, कोई कड़वा, कोई रसीला, तो हर कोई श्वाद को पसंद करते हैं, तो क्या हम उनको भी शुविकार करें, जेने हम पसंद करें, और ऐसा हम समझें, क्योंकि ये बिजनेस, पिपल बिल्डिंग बिजनेस में हैं, तो हमारे बिजनेस में 100% लोग किसी भी एक ब्यक्ती से रिलेट नहीं करेंगे, क्योंकि लोग अलग-अलग नेचर के, शुवाब के होते हैं, तो कभी भी वो सारे के सारे लोग एक ही ब्यक्ती से प्रिवाबित या इंप्रेस या रिलेट नहीं कर सकते, क्योंकि उनके लिए भी हम अलग-अलग लोग चाहिए, तो हमारे साथ साथ कोई भी अप्लाइं मिलते हैं, तो उनके प्रति समर्पण का भाव रखते हुए काम करते हैं, तो हमारे लिए बहुत बहुत बहतरीन साबित हो शकता है, इसको इस तरह से समझ सकते हैं, समर्पण के भाव में एक चीज भहुत अधिक महत्पूर्ण होती है, और वो है सुईक्रति की सकती, अगर हम देखते हैं, कि हमारा जहां जन्म होता है, जिस परिवार में, जिस गाओं में, जिस घर में, जिन पेरेंट्स के बीच में, वहाँ पर हमारी कोई चोईस नहीं होती, कोई सेलेक्शन नहीं होता, वहाँ किसी सरवे के द्वार हम उसको चुनते नहीं है, हमको तो जहां जन्म मिल जाता है, वहीं पर हम रहते हैं, इसमें युनिवेर्सल पावर का ही डिशन होता है, वह हमारा कोई डिशन नहीं होता, हमारे पास कोई चोईस नहीं होती, इस्वर के द्वारा यह Divine Power के द्वारा आपको जहान जन्म दिया गया जिस जगे जन्म मिला उसे आप सुईकार कर लेते हैं वहाँ सिच्छा का बाब हो सकता है यह आर्थिक टंगी हो सकती है कोई भी बाब हो सकता है वो हम complain नहीं करते हैं, हम उसको सुईकार करते हैं और अपनी जिम्मेदारी सुईकार करते हैं, उस माता पिता को हम सुईकार कर लेते हैं, जीवन में उसके प्रते कभी भी नेगीटिव नहीं सूचते हैं, उनके बारे में बुरा बला नहीं बोलते हैं, क्योंकि उसके पीछे काण एक ही है, क्योंकि वो हम सुईकार कर लेते हैं। जबकि हमने चुना नहीं है, बलकि वो हमें ईस्वर के द्वारा मिले हैं। ठीक इसी प्रकार से, जह हमने बिजनिस करना सुरू किया है, तो कोई रिसर्च नहीं किया, कोई चॉइस नहीं किया, स्लेक्ट नहीं किया, जो भी अप्लाएं हमें, मिले, प्लेस्मेंट के रूप म वो गौड गिप्ट हैं। नैचरल तरीके से मिले हैं। सर्वे करके, रिसर्च करके नहीं हमने चुना हैं। तो जो भी हमको मिले हैं, उनको हमको सुईकार करना होगा। जैसे भी हैं, आप जो आपको आईडी मिली है, जो आपके प्लेस्मेंट मिला है, वो ही आपके द्व वो तो प्राप्त हुई है तो आपको सुईकार करना होगा ठीक उसी प्रकार से जैसे हम पिरेंट्स को सुईकार करते हैं ऐसे ही उस जगे को उन अप्लाइनों को सुईकार करना है मैंने भी यही किया और अगर मुझे कहीं कोई कमी दिखाई दी तो मैंने उसे अलग नहीं हुआ मैंने उसको अपनी जिम्मेदारी समझी और उसको पूरा किया अगर आपको लगता है कि यहां आप जोएन है या जिनके साथ आप काम करते हैं तो उसके कुछ कमी आएं तो ऐसे हम जन्म लेते हैं तो परवार में भी तो कमी आउते हैं आर्थिक संकट, सिच्छा का संकट और कोई भी संकट साधनों का अबाब वह सारे अबाब होते हैं वह हम कंप्लेर नहीं करते हम जिम्मेदारी लेते हैं सुईकार करते हैं किस गर में मेरा जन्म हुआ है तो अब मैं भी जिम्मेदारी सुईकार करता हूं और इन कमीओ को दूर करूँगा इसी तरह हम भी जिम्मेदारी सुईकार करते हैं इनका सायोग मिलता है कि संकट भाव के साथ काम करें और उस जिम्वेदारी को शुईकार करें और मिलकर उसी जगे पर बहुती बहतरी काम करें और एतना बड़ा काम करके दिखाएं कि लोग आने वाले समय में अपना आपका नाम लें आपके उधार दें आपके एक्जम्पल दें दोस्तों सम्मिशन आपको अपने प्लाइन के प्रति रखना होगा सम्मिशन आपको अपनी कंपनी के प्रति रखना होगा सम्मिशन आपको अपने प्रोड़क्ट के प्रति रखना होगा सम्मिशन आपको अपनी टीम के लिए रखना होगा क्योंकि जब तक हम समर्पड नहीं करते हैं सम्मिशन नहीं करते हैं किसी कों समर्पड नहीं होते हैं तब तक हमको उसका पूरा लाब नहीं मिल पाता है तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं तीसरी पावर के बारे में वो है पावर आफ इश्पोकन बड़्स तो क्या दोस्तों आपको पता है, जो सब्ध हम बोलते हैं, वो एक बीज की तरह होते हैं, वो सब्ध नहीं होते हैं, वो बीज हैं, क्योंकि इससे बातों की एक उपज होती है एक्जामपल के लिए, अगर एक किसान की बात करें, तो उसे तीन बातें मालूम होते हैं नमबर एक, वो है जैसा बोएगा, बैसा ही पाएगा अगर वो है आम का बीज बोएगा, तो उसे आम का ही पौदा मिलेगा, ना कि नीम का अगर वो है, गुलाब का बीज बोएगा, तो गुलाब ही मिलेगा उसको, बबूल नहीं मिलेगा तो जो बोएगा, वो ही पाएगा नमबर दो, किसान जैसा भी बोता है, बदले में फल और बीज भी बैसे ही मिलते हैं आपने देखा भी होगा, कि एक फल में कितने बीज होते हैं, यह आप गिन सकते हैं लेकिन आप यह नहीं बता सकते, कि एक बीज में कितने फल होंगे यह बहुती मुश्किल काम है, यह कोई भी नहीं जान सकता नमबर तीन, किशान अपने खेत में जो कुछ भी होता है, उसका खुद जिम्मेदार होता है अगर फशल अच्छी होती, तो वह उसको कहां बेचेगा, उसका क्या करेगा, क्या प्रॉफिट कमाएगा, उसकी वो जिम्मेदारी खुद लिता है अगर फशल खराब हो गई, तो दुबारा से बोने की, दुबारा से मेनत करने की भी जिम्मेदारी लेता है ये किसान तीन बातें बह खुबी जानता है अब हम बात करते हैं सब्दों की, तो अगर आप अच्छे सब्द बोलेंगे, तो आप अच्छे रिजल्ट मिलेंगे अगर आप खराब सब्द बोलेंगे, नेगेटिव सब्द बोलेंगे, तो आपको नेगेटिव रिजल्ट मिलेगा अच्छे सब्द आपको चरम उचाईयों पर पहुंचा सकते हैं और खराब सब्द आपको नीचे भी गिरा सकते हैं जैसे सब्द आप अपने लिए सुनना चाहते हो तो बैसे ही सब्द पहले आपको बोलने होंगे क्योंकि कहा जाता है कुए में जैसी अब आज दोगे जैसी अब आज बापस आपको मिलेगी आपके पास आएगी आपका जो दिमाग है वो आपका खेत है खेत की तरह ही है जो बिचार उसमें बोगे बोही हो गएंगे और दोस्तों अगर जान भूज करके अगर उसमें पॉजितिव बिचार नहीं बोही गए तो उसमें आटोमेटिक नेगेटिव बिचार आही जाएंगे जिस तरही के से अगर खेत में कोई बीज ना बोया जाए तो आटोमेटिक ली वहाँ पर खत परवा खर पतवार और घास उग जाती है तो हमको जान भूज कर अपने दिमाग में पॉजितिव बिचार बोने होंगे क्योंकि आपका दिमाग बिचारों की फैक्टरी है यह बहुत गंबीर विशह है हम अक्सर यह कहते हैं कि जो हम चाहते हैं वो नहीं होता कुछ और हो जाता है चलो इस मिसे पर हम बात करते हैं इस्वर का जब यह आप चित्र देखते हैं या मूर्थी आप देखते हैं तो इस्वर में इसा क्या है? तथाउस्तू की मोड़ में होता है जैसे हम बोलते हैं जैसे लोग बोलते हैं मेरी कोई बात नहीं मानता भगवान क्या बोलने वाला है तथास्तू मेरा काम नहीं चला तथास्तू मेरी कोई बात नहीं सुनता तथास्तू मेरे को बहुत गुस्ता आता है तथास्तू मेरी टीम के लोग मेरी बात नहीं मानते जो आपके साथ हो रहा है उसको जब आप बार-बार बोलते हैं तो इश्वर आपको उस विचार को इस्थापित कर दिता है आपके जीवन में आपको बोलना क्या है इस पर आपको काम करना पड़ेगा यह भी एक काम है कि हम क्या सब्द बोलें बोलते समय आपको ध्यान रखना होगा कि आप क्या बोल रहे हैं उस सब्दों का मतलब क्या है वो सब्द कैसे हैं वो पॉजिटिब है या नगिटिब है आपका दिमाग एक शुपर कम्प्यूटर की तरह है जो आप बोल रहे हैं वह बात आपके सब्दों का बार बार बोल रहे हैं और वही घटनाएं आपके साथ होने लगती हैं इसे कहते हैं पावर आफ इस्पोकन बार्ड्स मैं अजारा लोगों से मिल चुका हूँ आज तक एक भी ब्यक्ति ऐसा नहीं मिला जो यह बोल सके कि मैंने यह फॉर्मूला लगाया और वह काम नहीं हुआ अगर इमानदारी से हम पावर आप इस्पोकन बार्ड्स को यूज करते हैं तो यह आपके लिए काम करते हैं जवर्जस्त रूप से काम करते हैं तो आपको आज के बाद अपने जीवन से नगेटिव सब्दों को नहीं बोलना है आपको पॉजिटिव सब्दों को ही बोलना है जो आप अपने जीवन में चाते हो उन सब्दों को आज आपको ऐसे बोलना है जैसे वो चीज़ें आपको प्राप्त हो चुकी हैं आप मंत्र के बारे में समझते हैं, मंत्र क्या होता है, दोसों मंत्र वो होता है, जिसके बोलने से काम हो जाएं, उसे मंत्र बोलते हैं, आप कभी रास्ते से जा रहे होते हैं, और एक बिखारी आकर आपसे भीग मांगता है, और उसे आप कुछ नहीं देते और आगे बढ़ जाते हैं, आगे जाकर के थोड़ी दूरी पर ही दूसरा बिखारी मिलता है, और वो है आपसे भीग मांगता है, उससे आप दे देते हैं, इसमें क्या अंतर हुआ, पहले वाले को आपने नहीं दिया, और दूसरे वाले को आपने दे दिया, इसमें क्या अंतर था? इसमें अंतर था मंतर सिद्धी का, दूसरे विकारी ने अपने मंतर को अच्छे से सिद्ध किया हुआ है, बार बार बोल बोल के बोल बोल के, इस बज़ए से आपके अंदर से आवाज आई और आपने उसे कुछ दे दिया, इस चीज को आपको समझना है और इसे ही आपको सिद्ध करना है कि सब्दों में बहुत बड़ी ताकत होती है रोज सुगए हम उठते हैं रात की परिशानियों को याद करते हुए हम 24 गंटे इतने बिजीव रखे हैं जान बूझ कर दें जैसे कि कुछ नहीं तो मोबाइल खुलकर बैठ जाते हैं और कुछ नहीं तो टीबी में लग जाते हैं और कुछ नहीं तो सोसल मिडिया में लग जाते हैं और कुछ नहीं तो घर के बार खड़े हो करके लोगों की बातों में लग जाते हैं। हम अपने लिए 15-20 मिनट का समय निकालते ही नहीं। खुश से तुम बात करते ही नहीं। और इसी कारण हमारे जीवन से नियंतरन खत्म होता जा रहा है। हम अपनी जीवन से कंट्रल खोते जा रहे हैं। इसको सुधारने की जरूत है। जो बात मैं आज आप से कह रहा हूं वह बात बहुत गंबीर बात है। आप इस बात को अगले 90 दिन तक प्रियोग करें। फिर मुझे बताएं क्या आपके साथ क्या हुआ। यह सब मैंने अपनी उपर प्रियोग किया है और बहुत सारे चीज़ों को अपनी जीवन में हासिल किया है। आपको वह बोलना है जो आप चाहते हो। आपको वह नहीं बोलना है जो आप नहीं चाहते हो। लेकिन अक्सर करके वही हम बोलते रहते हैं जो हमारे साथ होता रहता है, वह हम कभी नहीं बोलते जो हमको चाहिए होता है। आपके रिस्ते खराब हो, आपके रिस्ते खराब हो रहे हैं, आप अपने रिस्ते बेतर करना चाहते हैं, तो आप बोलो, कि मेरे सबी के साथ मधूर रिस्ते हैं, सबी रिस्तेदार मुझसे भहूत प्रेम करते हैं, ये बात मन ही मन बोलनी हैं, और जोर जोर से बोलनी हैं, आपका काम नहीं चला आप अपना काम चलाना चाहते हैं तो आपको बोलना होगा मेरा काम बहुत सांधार चल रहा है मेरा काम बहुत धुआधार चल रहा है लगातार काम हो रहा है लगातार मेरे साथ लोग आ रहे हैं ये आपको बोलना होगा आपको लगता है आपके साथ लोग नहीं जुड़ रहे हैं आप चाहते हैं आपके साथ लोग जुड़े हैं तो आपको बोलना होगा कि मेरे साथ धुहादार लोग जुड़ रहे हैं मेरे साथ रोज लोग जुड़ रहे हैं मेरे साथ जुड़नेवाई लोगों की लाइन लगी हुई है मेरे टीम में लोग रोज सेकड़ों की तादत में जुड़ रहे हैं मेरे टीम लगातार बढ़ती जा रही है ये बोलना होगा आपको लगता है मेरे टीम में अच्छे दमदा लीडर नहीं आ रहे हैं तो आप चाहते हैं क्या आपकी टीम में दमदार लीडर आ है तो आपको बोलना होगा मेरी टीम में लगातार एक से एक दमदार लीडर आ रहे है दमदार करमाठ और करमसी लोगों की लाइन लगी हुई है आपको ये बोलना होगा बार बार बोलना होगा आपको बोलना होगा, मेरा जीवन तेजी से बदल रहा है, मेरा जीवन सुक में हो रहा है, रोज मुझे मेरा शौभागी की प्राप्ती हो रही है वह बोलना है चो सिद्धान्त है, मुझे सभी लोग बहुत चाहते हैं, मेरी इंकम जिन तर बढ़ती जा रही है और दोस्तों आप एक पेपर पर एक प्रेयर बना लीजिए लिख लीजिए एक पेपर के उपर जो जो आप चीजें चाहते हो एक तरब जो जो आपकी समस्या हैं उनको लिख लीजिए और उसका पॉजिटिव उसका सकारत्म जो चीजें से आप समस्यां से छुटकारा पाना उन चीज़ों को लिख लीजिए उन चीज़ों को अपने सब्दों में जब आप लिख लेते हैं उस पेपर के ऊपर और वो ऐसे लिखना है जैसे कि वो चीज़ें आपको प्राप्त हो चुकी हैं बस आप इसे अजमा कर देख लीजिए अगले 90 दिनों तक मैं आपको 100% नहीं 1000% कारणिटी देता हूँ कि आप जो बोलोगे वही आपके साथ होगा जैसे मेरा काम बहुत अच्छा चल रहा है मेरे सम्मंद सभी के साथ बहुत अच्छे हैं बहुती मदोर सम्मंद हैं मेरी टीम में बहुत दमदार लिडर लगातार आ रही हैं मेरी लगातार कैपिंग आ रही है मेरी टीम में भी लगातार कैपिंग आ रही है मैं डाइमन्ड हूँ मैं डाइमन्ड हूँ मैं और मेरी टीम लगातार तारगेट जीत रही है ये लगातार आपको एक पिपर पर लिख ले रहे है और दिन में तीन से चार बार दोराना है उस कागज को आप अपनी जिम में रखिए और जोर जोर से वहां मोलिए जहां आपको कोई सुनने रहा हो और निरंतर इस प्रक्रिया को आप दोराते रहिए लगातार करते रहिए जिन चीज़ों को आप चाहते हैं कि जैसे कि वह आपको मिल चुकी है got ह़ाई दोस्तोे ह apologized कि यहां करके मैं अपनी बातों को बिराम देना चाहूँगा मैं सिस्टम का बहुत-बहुत आवा रही हूं कि मैं अपने अप्लायन का बहुत-बहुत आवा रही हूं कि मुझे उन्होंने इस बनाया और मैं आज आपसे पात्चीब कर पाया थैंक यू बेरी मच विश्यू अलबस थैंक यू बेरी मच